आ, नमस्कार दोस्तों, BPSC का जो नोटिफिकेशन है उसमें लगभग 2000 सीटें हैं और बहुत सारे बच्चे इस एग्ज़ाम के लिए अब प्रयास करने आ रहे हैं, जो अलग फील्ड के हैं, जो यूपीएससी के हैं, जो यूपीपीसीएस की तैयारी करते हैं, जो झारखंड की तैयारी करते हैं, वो भी इस बार बिहार में अपना लक अपनाने आ रहे हैं। और इन सब चीज़ों में एक चीज़ मैटर करेगा कि जो जितनी मेहनत करेगा उसका Selection होगा। आप बचपन में हमने कहानी सुनी थी कि जब एक लाइन को बड़ा करना होता है तो उसके सामने एक छोटी लाइन खींच दीजिए तो लाइन बड़ी हो जाती है। इसलिए अगर आपको सफल होना है तो आपको दूसरे को पीछे नहीं करना है, आपको अपनी लाइन बड़ी करनी है। आप अगर ये इस प्रयास में रहेंगे कि दूसरे का एग्ज़ाम ख़राब हो तब मेरा Selection होगा, तो जीवन में कभी भी, क्योंकि ये वन डे एग्ज़ाम नहीं है, इसमें तीन फेजेस होते हैं इस एग्ज़ाम में। और इस एग्ज़ाम में एक सबसे ज़्यादा जो क्यूरोसिटी है बच्चों के बीच में कि Current Affairs कैसे पढ़ें। Current Affairs के बारे में एक दो बातें बताना चाहता हूँ कि पहली बात कि जो कितने साल से भी तैयारी कर रहा है, Current Affairs उसके लिए भी नया है, आपके लिए भी नया है। हिस्ट्री ज्योग्राफी हो सकता है कि उसने दो बार तीन बार पढ़ा हो तो थोड़ा उसको एडवांटेज होगा, लेकिन Current Affairs पिछले एक साल का पूछा जाता है और उस एक साल में आप जितना पढ़ेंगे और वो जितना पढ़ेंगे, कौन जो ज़्यादा पढ़ेगा उसको फ़ायदा मिलेगा। और तीस बत्तीस क्वेश्चन Current Affairs के पूछे जाते हैं। अभी बीपीएससी के चेयरमैन ने हिंट दिया है कि थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल अच्छा होगा। मतलब अच्छा का मतलब ये होता है कि यूपीएससी वाले पैटर्न पे पूछा जाएगा। यूपीएससी वाले पैटर्न पे पूछने का मतलब क्या होता है कि पहले स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आता था कि ये एक्सपो कहाँ हुआ, अब उसमें डिटेल आता है कि इस एक्सपो में कितने कंट्रीज ने भाग लिया, एक ऑप्शन, कितने क्या थीम थी इसके, दूसरा ऑप्शन, कितने परसेंट लोग एशियन थे, क्योंकि ये सब उस थीम जब वो एक्सपो हो रहा होगा तो वो उसके हाईलाइट्स होंगे। ऐसा नहीं है कि आपको रिसर्च करना है, तो ये थोड़ा सा आपको डिटेल्स में जाके पढ़ना है। मैंने एक उदाहरण दिया क्योंकि सिक्सटी नाइन्थ में ये एक्सपो वाला क्वेश्चन आया था। एक बार हम लोग देखते हैं सिक्सटी नाइन्थ का क्वेश्चन क्या था, तब हमें आइडिया लगेगा कि किस तरीके से तैयारी करनी है और किन किन बातों का हम लोग को ध्यान रखना है। ठीक है, तो देखिए ये सिक्सटी नाइन्थ का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन पर मैं चर्चा कर रहा था गुजरात में आयोजित डिफेंस एक्सपो 2022 का विषय क्या था। चलिए ये कोई बहुत रिसर्च वाला क्वेश्चन नहीं है। अगला देखते हैं, गहरे समुद्र में डूबने वाले पनडुब्बी का नाम क्या था जो टाइटैनिक जहाज के पोताविशेष का की यात्रा के दौरान फट गया था। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था। ये टाइटन इसका था क्योंकि ये जो टाइटैनिक है इसका जो अवशेष पड़ा है समुद्र के नीचे, वहाँ जाके ये इसकी एक क्या कहते हैं इसको डार्क टूरिज्म कहते हैं कि उस घटना को दिखाते थे ये लोग और प्रेशर के डिफरेंस के कारण ये फट गया। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखिए, ये इसी क्वेश्चन की मैं बात कर रहा था, ये यूपीएससी टाइप का क्वेश्चन है। जी ट्वेंटी सदस्य प्रतिनिधित्व करते हैं। अब नॉर्मली जो होगा, जो Current Affairs पढ़ने की प्रैक्टिस है कि जी ट्वेंटी का इस बार मीटिंग कहाँ हुआ, लेकिन देखिए उसको छोड़ के इन्होंने पूछा है कि वैश्विक जीडीपी का लगभग पचासी परसेंट, वैश्विक व्यापार का लगभग पचास परसेंट और विश्व की लगभग दो तिहाई जनसंख्या। अब ये जो है ये इसके थीम में ही है। जब आप जी ट्वेंटी का खोलिएगा तो उसकी वेबसाइट पे ही है। और यूपीएससी की जो लोग तैयारी करते हैं वो इन चीज़ों को ध्यान देते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि वो लोग को पता होता है कि जी ट्वेंटी में सदस्य किस प्रकार के हैं, पॉपुलेशन क्या है, तो इसमें थोड़ा कॉमन सेंस भी यूज़ करना पड़ता है। ये सिक्सटी नाइन का क्वेश्चन है, ये यूपीएससी का क्वेश्चन नहीं है। मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि थोड़ा सा पढ़ने का तरीका बदलना पड़ेगा। नेट मीटरिंग को कभी-कभी समाचारों में किसके प्रचार के संदर्भ में देखा जाता है। देखिए ये भी जो है ये अभी सोलर वाला न्यूज़ में था और उसी से रिलेटेड ये सवाल पूछा गया है। तो इन तरह की जो चीज़ें होती हैं इसको आपको अपना जो पढ़ने का तरीका है वो बदलना पड़ेगा। एग्जाम को सोचिएगा बदलेगा, मेरे हिसाब से नहीं होगा। तो अपना पढ़ने का तरीका बदलने के लिए <clears throat> थोड़ा सा Current Affairs का जो आपका पढ़ने का अप्रोच है वो चेंज करना पड़ेगा। और ये SRS Classes की किताब है, मैं क्योंकि ये किताब हमारे द्वारा लिखी गई है तो इसको मैं तारीफ़ ज़रूर करूँगा, क्योंकि इस किताब को जो नया पैटर्न है सिक्सटी नाइन्थ के बाद जो पैटर्न चेंज हुआ और जो यूपीएससी का पैटर्न है उस पैटर्न पे लिखा गया है। इसमें सबसे पहले वही हेडिंग है कि भीड़ से अलग क्यों। अब मैं दिखाता हूं कि भीड़ से अलग क्यों है। <clears throat> थोड़ा सा इसको जूम कर देते हैं, ये तो इसका वो है इंडेक्स है, और आगे चलते हैं। अब देखिए जैसे विरूपाक्ष मंदिर, ठीक है। अब विरूपाक्ष मंदिर खबरों में क्यों है? हाल ही में विरूपाक्ष मंदिर का एक हिस्सा मूसलाधार बारिश के कारण क्षतिग्रस्त हो गया। अब इसके मुख्य बिंदु क्या क्या हैं? इस मंदिर की उत्पत्ति सातवीं शताब्दी में, में मानी जाती है। राष्ट्रीय स्तर पर संरक्षित स्मारकों और यूनेस्को विश्व धरोहर है, ठीक है। अब इसमें क्या ध्यान देने वाली बात है, ये तो मुख्य बिंदु हो गया इसका, ठीक है। अब इसके बाद क्या ध्यान देने वाली बात है विरूपाक्ष मंदिर में। अब जो नॉर्मल हम लोग Current Affairs पढ़ते थे कि विरूपाक्ष मंदिर कहाँ है, उतना पढ़ के छोड़ दिया, लेकिन अब ये डिटेल्स पढ़ना जरूरी है, ठीक है। ध्यान देने वाली इसमें बात है कि विरूपाक्ष मंदिर सहित हम्पी को भी समृद्ध स्थापित विरासत और ऐतिहासिक महत्व के कारण उन्नीस सौ छियासी में विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था। इसका ये द्रविड़ मंदिर है, क्योंकि आजकल आर्ट एंड कल्चर से पूछा जाता है। द्रविड़ मंदिर वास्तुकला के एक उत्कृष्ट उदाहरण है, नक्काशी और ये हुआ। और इसकी विशेषता क्या है, ठीक है, विशेषता अभी तक इसमें दिया गया, ठीक है। अब वैश्विक बेरोजगारी दर में गिरावट, अगला जो Current Affairs है, देखिए एक एक Current Affairs को पॉइंट वाइज बना के कि खबरों में क्यों है। ये हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ ने संकेत दिया कि वर्ष 2024 में वैश्विक बेरोजगारी दर 4.9% होगी, जबकि मूल रूप से अनुमान लगाया गया था कि साल बेरोजगारी दर में 5.2% होगी, ठीक है। इसका मुख्य बिंदु क्या है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन क्या है, क्योंकि ऑप्शंस देगा इस वक्त, चार ऑप्शंस देगा और चार ऑप्शंस में रहेगा कौन सही है कौन गलत है। इसका मुख्यालय जिनेवा है। और इस तरह से करके हर सभी को, जैसे दुनिया का पहला थ्री डी मुद्रित रॉकेट ऑन इंजन, अब उसके बारे में भी कि ये मुख्य खबरों में क्यों है, मुख्य बिंदु क्यों है, परीक्षण उड़ान का उद्देश्य क्या है। और जैसे अमर बिहार में नए रामसर स्थल, तो मुख्य इसका खबरों में क्यों है कि क्योंकि दो रामसर उस, उसके पाया गया है, मुख्य बिंदु क्या है, रामसर कन्वेंशन क्या है, ठीक है।
तो इस तरह करके हर एक न्यूज़ को पूरे डिटेल्स में पॉइंट वाइज दिया हुआ। देखिए पैराग्राफ देने से दिक्कत ये होता है कि आपको समझ में नहीं आता कहाँ रुके और क्या इंपॉर्टेंट है, इसलिए पैराग्राफ की जगह इस बार मुख्य बिंदु को बिंदु बना के ही दिया गया है इस बुक में। मैं इसलिए तारीफ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये आ, हमारी चीज़ है, लेकिन मैं तारीफ इसलिए कर रहा हूँ इस चीज़ की क्योंकि इसको मैंने उतना मेहनत करके हम लोगों ने तैयार किया है इसको कि आपको इसमें, क्योंकि जब मैं तैयारी कर रहा था मुझे जो जो चीज़ों में कमी लगी मैंने उस उस पर ध्यान दिया। जैसे भारतीय न्याय संहिता बिल इस बार नया चेंज हुआ, आईपीसी को चेंज करके बनाया गया है, तो उसका पूरा बैकग्राउंड, ठीक है। अब जो भी डिफेंस की जो डील हुई है उसका एक कॉलम बना दिया गया है। खेल घटनाक्रम जितने भी हुए हैं वो सबको एक साथ कंपाइल करके एक टेबल बना के डाल दिया गया, जितने भी खेल घटनाक्रम एक साल में हुए हैं आपको। उसके बाद जैसे भारत सरकार की आगामी लक्ष्य, जो भी लक्ष्य है, क्योंकि एक बार लक्ष्य पे सवाल पूछा गया है दो साल पहले, तो ये आगामी लक्ष्य के भी जितने हैं वो भी टेबल बना के डाल दिया गया है। नए दिवस जो स्टार्ट हुए हैं, जैसे राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस, पराक्रम दिवस, सम, समर्पण दिवस, ये सब नए दिवस हैं, इसको भी एक टेबल बना के डाला गया है कि इसको आप एक बार देख लीजिए। फिर तूफान चक्रवात जो आए हैं 2023-24 में, क्योंकि अक्सर हर एक साल छोड़ के पूछा जाता है सवाल, तो वैसे ही टाइफून, रेमेल, मेगन जो जो आया है इस बार उसको एक कॉलम बना के डाल दिया गया है। फिर जो सैन्य अभ्यास हुए हैं, ये हमेशा सवाल पूछा जाता है, यूपीएससी भी पूछता है इस पर कभी-कभी, तो ये सैन्य अभ्यास को सबको टेबल बना के एक साथ कंपाइल कर दिया गया है। रिपोर्ट और सूचकांक, ये भी फेवरेट टॉपिक है बीपीएससी का, तो इसको भी एक साथ कंपाइल कर दिया गया है। और जो लास्ट में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डाले गए हैं, पंद्रह सेट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो कि पूरी आपकी तैयारी को एक बार रिवाइज कर देगा। आप क्वेश्चन जब प्रैक्टिस करने आइएगा तो आपको लगेगा जो सारे क्वेश्चन वही हैं जो इस Current Affairs के बुक में दिए गए हैं। आप देखिए ये सभी क्वेश्चंस को, जैसे सेट नंबर चार है वो सेट नंबर एक था, वैसे पंद्रह सेट क्वेश्चन है और सबका आंसर दिया हुआ है। तो ये आप जो भी आप तैयारी कर रहे हैं Current Affairs की, वो आपको जो कंप्लीट तैयारी करेगा। अक्सर हम जो मैंने शुरू में चर्चा किया था कि हम लोग Current Affairs पढ़ते हैं, लेकिन Current Affairs की हम लोग प्रैक्टिस नहीं कर पाते हैं कि Current Affairs की प्रैक्टिस कहाँ से करें, तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए इस चीज़ को डाला गया है। और एक थोड़ा सा वो है कि ये किताब अभी अमेजन पे बेस्ट सेलर किताब है, आप खुद से जाके सर्च कर सकते हैं अमेजन पे, S R S classes current affair डालिएगा तो ये नंबर वन बेस्ट सेलर है। ये पूरे स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में इंडिया में जितने भी यूपीएससी छोड़ के, क्योंकि उनके अलग अलग रैंकिंग होती है, तो उसमें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट सेलिंग किताब है ये अभी। तो मैं खुद से ज़्यादा तारीफ़ नहीं करूंगा, एक बार आप पढ़िए और कैसा आपको लगा, कैसा आपका एक्सपीरियंस है, उसका एक बार फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत से और बहुत रातें ख़राब करके लिखी गई किताब है ये। तो जो मेरा एफर्ट है, जो मेरा एक्सपीरियंस है, सब मैंने इसमें डाला है। तो देखिए इसको पढ़ के देखिएगा, थॉरोली पढ़िएगा, अंडरलाइन करके पढ़िएगा, क्योंकि कई बच्चे अंडरलाइन करके नहीं पढ़ते। अंडरलाइन करके पढ़ने से क्या होता है, एक तो बुक से हमारा कनेक्टिविटी बनती है, और दूसरा कि जब आप रिवाइज करने जाते हैं आपको पता चल जाता है कि इस टॉपिक पे आप अटके थे, इस टॉपिक आपको इंपॉर्टेंट लगा था, तो आप उस पर ध्यान दीजिएगा। इतना ही है Current Affairs के लिए। इस किताब को संपूर्ण बनाया गया है और सभी इंपॉर्टेंट चीज़ को कवर किया गया है। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में।